एक जादुई जंगल था, जहाँ चंद्रमा हमेशा पूर्ण रूप से लटका रहता था, लेकिन उदासी से घिरा हुआ था। इस जंगल में बसा हुआ था एक बूढ़ा ऋषि, जिसका नाम अलारिक था। उसकी आँखें, जो कभी जोश से चमकती थी, अब विद्या की अंधकार से भरी थी। अलारिक प्राचीन रहस्यों और सितारों के गीतों का अंतिम संरक्षक था। बहुत समय पहले जंगल में हर तरह के मंत्रमुग्ध प्राणियों से भरा हुआ था, लेकिन एक रेंगने वाले तुषार ने हँसी और उल्लास को शांत कर दिया था। एक अजीब अभिशाप के कारण जंगल उदास हो गया था और सभी प्राणियों को सिर्फ परछाइयां ही रह गई थी। एक रात, सर्वव्यापी चंद्रमा की चमक के तहत अलारिक ने जंगल की जड़ों में एक प्राचीन पुस्तक की खोज की, सेंटिनल ट्री, जंगल का सबसे पुराना पेड़, उसे एक अद्वितीय अनुष्ठान के बारे में बताता था। अलारिक को जंगल को शुद्ध करने और जादू को जगाने के लिए एक चमकदार फूल की तलाश करनी थी, जो सिर्फ रात को खिलता था, बिना किसी डर के। अलारिक ने एक ऐसी खोज शुरू की जो उसे हवा की फुसफुसाहट के माध्यम से ले जाती और उसे विनाश के दिल की ओर ले जाती थी। हर कदम पर जंगल की धीमी आवाज मजबूत होती गई, जो अलारिक को आगे बढ़ने के लिए प्रेरित करती रही। जब चंद्रमा और तारे एक साथ मिले, अलारिक ने एक चमकीले फूल को प्राप्त किया और पुरानी कहानियों की रक्षा करते हुए जंगल को नए जीवन का संगीत दिया। जंगल की सारी प्राणियां नवीनता में लुप्त हो गई और अलारिक ने उन्हें जीवन की ध्वनि का आनंद लेने का अवसर दिया।